नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आकर्ष I S research centre में। आज के एपिसोड में हम भारत में वर्तमान में कौन क्या है 1जनवरी 2019 तक के बारे में जानेंगे। सबसे पहले पहला प्रश्न है, पहला जो है दोस्तों करंट अफेयर्स, जो वर्तमान में कौन क्या है उससे रिलेटेड फैक्ट्स की चर्चा करने जा रहे हैं। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद है और ये चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति है। दोस्तों भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद कितने नंबर के राष्ट्रपति है? चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। उपराष्ट्रपति कौन है अभी? एम वेंकैया नायडू है दोस्तों, और ये राज्यसभा के सभापति भी हैं दोस्तों। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू है, वो तेरहवें नंबर के हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो क्या नंबर के हैं? पंद्रहवें नंबर के हैं। और मुख्य न्यायाधीश छियालीसवें नंबर के हैं रंजन गोगोई। कौन बने हैं? हाल ही में नियुक्ति हुई है रंजन गोगोई की। मुख्य न्यायाधीश अभी कौन है? भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? रंजन गोगोई। मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? सुनील अरोरा। सुनील अरोरा 25 जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई और इसका जो काम है ये संसद का चुनाव करवाता है। और 25 जनवरी को हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 25 जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमीशन की स्थापना हुई थी। और दोस्तों मैं बता दूं कि इलेक्शन कमीशन जो है, निर्वाचन आयोग जो है वो अस्थाई और कह सकते हैं दोस्तों कि ये एक संवैधानिक संगठन है, संवैधानिक ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। और इसके अभी अभी जो वर्तमान में जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त है सुनील अरोरा है और इससे पहले ओम प्रकाश रावत थे। दोस्तों मैं बता दूं मुख्य चुनाव आयुक्त जो प्रथम थे सुकुमार सेन थे और पहले जो एक सदस्यीय एक सदस्यीय ये निर्वाचन आयोग था ये, और ये बाद में फिर दो अन्य मुख्य चुनाव आयुक्त हुआ। और मैं आपको बता दूं कि इसका कार्यकाल छः वर्षों का होता है मुख्य चुनाव आयुक्त का, और सेवानिवृत्त की आयु जो भी पहले हो पैंसठ वर्ष होता है दोस्तों। चलिए डीआरडीओ के अध्यक्ष हुआ डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के हैं जी सतीश रेड्डी। कौन है डीआरडीओ के अध्यक्ष? कौन है? जी सतीश रेड्डी। याद रखिएगा दोस्तों, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? जी सतीश रेड्डी। और रेलवे बोर्ड के चेयरमैन कौन है? विनोद कुमार यादव, बीके यादव जिसे कहते हैं। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन कौन है? विनोद कुमार यादव है। कौन है? तो विनोद कुमार बीके यादव है दोस्तों। इससे पहले थे आसमी लोहानी, जिनके स्थान पर हाल ही में इनकी नियुक्ति हुई है विनोद कुमार यादव की। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? रेखा यादव। <coughs> दोस्तों अगला प्रश्न है, रेलवे रेलवे मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। खेल मंत्री कौन है? राज्यवर्धन सिंह राठौर है। रक्षा मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन है। और सेबी का अध्यक्ष कौन है? अजय त्यागी है दोस्तों। सेबी का अध्यक्ष कौन है? अजय त्यागी है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार है। नीति आयोग का उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार। और नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष जो थे वो कौन थे दोस्तों? अरविंद पनगरिया थे। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगरिया थे और अभी वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार है। नीति का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. दोस्तों याद रखिएगा, नीति का फुल फॉर्म होता है national national institution for transforming India और इसके उपाध्यक्ष अभी राजीव कुमार है और इसके अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। योजना आयोग के जगह पर नीति आयोग 1जनवरी 2015 को अस्तित्व में आया और अभी वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, क्योंकि नीति आयोग राष्ट्रीय एकता परिषद के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं और योजना आयोग के अध्यक्ष, प्रथम योजना आयोग के अध्यक्ष जो थे 15 मार्च 1950 में योजना आयोग की स्थापना हुई थी और उसके प्रथम अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे और प्रथम उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा थे। लेकिन अभी वर्तमान में नीति आयोग का उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार। नीति आयोग का सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। नीति आयोग का सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। राजस्व सचिव कौन है? अजय भूषण पांडे। राजस्व सचिव कौन है अभी दोस्तों? अजय भूषण पांडे है। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष कौन है अभी? नागेश्वर राव गुटूर। और एफटीआईआई के अध्यक्ष कौन है? ब्रिजेंद्र पाल सिंह। और इससे पहले इसके अध्यक्ष अनुपम खैर, अनुपम खेर थे, जिन्होंने इस्तीफा दे दिया दोस्तों। मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन दोस्तों अभी वर्तमान में? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। और वित्त सचिव है अजय नारायण झा। याद रखिएगा दोस्तों, वित्त सचिव कौन है? और वित्त सचिव और राजस्व सचिव में आप कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों। राजस्व सचिव जो अभी भारत का अजय भूषण पांडे और वित्त सचिव है अभी अजय नारायण झा। मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? कमलनाथ है दोस्तों। मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? कमलनाथ। और छत्तीसगढ़ के सीएम है भूपेश बघेल। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हाल ही में चुनाव हुआ था और उसमें नए मुख्यमंत्री बने हैं मध्य प्रदेश के कौन है? तो कमलनाथ है। और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन बने? भूपेश बघेल। इसरो के चेयरमैन कौन है? K Sivan. Indian Space Research Organisation. दोस्तों इसरो के चेयरमैन कौन है? बिहार एसएससी में प्रश्न पूछा गया था, इसरो के चेयरमैन कौन है? के सिवान है दोस्तों। नाबार्ड के अध्यक्ष है हर्ष कुमार भानवाला। हर्ष कुमार भानवाला नाबार्ड के अध्यक्ष है। लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? सुमित्रा महाजन दोस्तों। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष जो थे कौन थे? वो जीबी माल मावलंकर थे। और प्रथम महिला अध्यक्ष जो लोकसभा के अध्यक्ष थी वो थी मीरा कुमार दोस्तों। लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन है? एम थम्बीदुरई। लोकसभा के उपाध्यक्ष अभी कौन है? एम थम्बीदुरई। लोकसभा के महासचिव कौन है अभी? स्नेहलता श्रीवास्तव। लोकसभा की प्रथम महिला महासचिव यही है स्नेहलता श्रीवास्तव। और लोकसभा के महासचिव कौन है? स्नेहलता श्रीवास्तव। राज्यसभा के विपक्ष का नेता कौन है? गुलाम नबी आजाद। राज्यसभा के विपक्ष का नेता कौन है दोस्तों? गुलाम नबी आजाद। भारत का महान्यायवादी कौन है? के के वेणुगोपाल। भारत का अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? Who is the attorney general of India? Then it can be said that K K Venugopal is the attorney general of India. Bharat के महान्यायवादी के के वेणुगोपाल है दोस्तों।
वायुसेना अध्यक्ष कौन है? बीरेंद्र सिंह धनोआ। वायुसेना अध्यक्ष कौन है दोस्तों? बीरेंद्र सिंह धनोआ। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें दोस्तों। अगला है नौसेना अध्यक्ष। नौसेना अध्यक्ष कौन है? सुनील लांबा। और थल सेना अध्यक्ष कौन है? बिपिन रावत। कैबिनेट सचिव कौन है अभी? प्रदीप कुमार सिन्हा। एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? रजनीश कुमार। याद रखिएगा दोस्तों, एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? रजनीश कुमार। और सीबीआई के अध्यक्ष कौन है? एम नागेश्वर राव। याद रखिएगा दोस्तों, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ये एक असंवैधानिक संगठन है। सीबीआई जो है दोस्तों असंवैधानिक संगठन है। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के अध्यक्ष अभी एम नागेश्वर राव है दोस्तों। आईबी के अध्यक्ष कौन है? राजीव जैन। आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो के अध्यक्ष कौन है? राजीव जैन है। बीएसएफ के बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अध्यक्ष कौन है? रजनीकांत मिश्रा। दोस्तों बीएसएफ के अध्यक्ष है रजनीकांत मिश्रा और सीआरपीएफ के अध्यक्ष है राजीव राय भटनागर। दोस्तों लोकसभा आयोग के अध्यक्ष कौन है? संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष है अरविंद सक्सेना। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? अरविंद सक्सेना है। और इक्यासीवें विधि आयोग के अध्यक्ष बलबीर सिंह चौहान है दोस्तों। और एलआईसी के अध्यक्ष विजय कुमार शर्मा है। और अंतरिम निर्देशक अध्यक्ष जो बना है दोस्तों एलआईसी के हेमंत भार्गव बना है, नई नियुक्ति है दोस्तों। आरबीआई के गवर्नर कौन है? आरबीआई के गवर्नर है शक्तिकांत दास। पच्चीसवें गवर्नर बने हैं किसके जगह पर? उर्जित पटेल जो है अपना इस्तीफा दे दिए थे, इसलिए अभी तत्काल में हाल ही में बने हैं। आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। और ये पच्चीसवें नंबर के गवर्नर है। लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन है? मल्लिकार्जुन खड़गे। लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन है? मल्लिकार्जुन खड़गे। और सातवें वेतन आयोग का अध्यक्ष कौन है? अशोक माथुर। और चौदहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? Why we Reddy. और पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह है। भारतीय क्रिकेट टीम का मुख्य कोच कौन है? रवि शास्त्री। भारतीय क्रिकेट टीम का मुख्य कोच कौन है दोस्तों? रवि शास्त्री है। आईसीसी का अध्यक्ष कौन है? शशांक मनोहर। आईसीसी का अध्यक्ष कौन है दोस्तों? शशांक मनोहर। ओडीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो दोस्तों याद, ओडीआई का full form one day international होता है। फुल फॉर्म ओडीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? One day one day international. SAARC का महासचिव कौन है? अमजद हुसैन बी सियाल। सार्क का महासचिव कौन है? अमजद हुसैन बी सियाल। मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर। और भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र बत्रा। भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष कौन है? इंडियन ओलंपिक फेडरेशन का अध्यक्ष कौन है दोस्तों? नरेंद्र बत्रा। संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव कौन है? एंटोनियो गुतरस पुर्तगाल के हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव कौन है? एंटोनियो गुतरस। और सेंसर बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? प्रसून जोशी। सेंसर बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? प्रसून जोशी। याद रखिए दोस्तों। और जीएसटी का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन। और गृह मंत्री कौन है? Rajnath Singh. Home minister, who is the home minister of India? Then it can be told that Rajnath Singh is the home minister of India. Who is the foreign minister of India? Sushma Swaraj is the foreign minister of India. Who is the finance minister of India? Then it can be said that my dear friends, Arun Jaitley is the finance minister of India. It is very important to understand that sir. Okay friends, रक्षा मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन। और भारत का जहाज रानी, सड़क परिवहन और राष्ट्र मार्ग मंत्री कौन है? नितिन जय राम गडकरी। और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है? जगत प्रकाश नड्डा। स्वास्थ्य मंत्री कौन है? जेपी नड्डा है दोस्तों। और विश्व व्यापार संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख कौन है? टेड्रोस एधनोम। विश्व व्यापार संगठन के प्रमुख कौन है? टेड्रोस अधनोम। और विश्व व्यापार, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। याद रखिएगा, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। तो आज के एपिसोड में हमने भारत में कौन क्या है 1जनवरी 2019 तक देखा। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को आप अवश्य सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और नए नए वीडियो प्राप्त करने के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और तब तक के लिए bye bye, take care, have to swag and have a nice day. Thank you friends. आज के एपिसोड को हम यहीं पर मुकम्मल करते हैं, फिर मिलेंगे।